यह अजस्टर तूट गया था इस अजस्टर की वज़े से पूरा टाइमिंग भी आउट हो गया और पुश्राट भी इसके टेड़े हो गए इस इंजिन का जब बिल्ड तूट जाए या बिल्ड का अजस्टर तूट जाए तो तो दोस्तो फिर इसका टाइमिंग भी आउट हो जाते हैं ताइमिंग आउट होने की वज़े से सारे पुश्राट टेड़े कर लेते हैं यह नए पुश्राड हम लेकर आएं और यह इसके अपने हैं आए यहां पे केम शाप का टाइमिंग और यहां पे क्रेंग का टाइमिंग टूल लगके इस पे इंजिन टाप पे आएगा उसके बाद हम इसको बिल्ट लगाएंगे ताओगा गाइट नख़ल ऱबटने है नहीं थाओगा। थे है। यांसू कि लगाए। यांसु का है? वज थाओगा। फ़ॉरूर। राग का के लग多े हम में तोच कि." यांसु को बड़कितल हैつमा इस समय में वाँ के बड़े हन शाच काल रख़ू। यह टाइमिंग टूल इसका आप खुद भी बना सकते हैं दोस्तों अगर आपके पास साइज मौजूद हो इस वीडियो में हम आपको साइज बताते हैं इसका साइज क्या है यह हमने खुद बनाए है खेरादवाले से दोस्तों अगर इस इंजिन का टाइमिंग टूल आपके पास ना हो तो आप खेरादवाले से खुद भी बना सकते हैं लेकिन इसका दोस्तों साइज लाजिम होना चाहिए साइज जरूरी है जो यह वाला यहा जो टरबो वाले सेट पह जो लगता है यह क्रिंग शाप पह लगता है एक क्रिंग शाप को हाथ से गुमा के इसके साथ टुच करना होता है दूसरे सेट पे एलकी से भी काम चल जाता है, स्कूटराइबर से भी चल जाता है, वो भी हम बना रहे हैं, केम वाले का, जिस तरह ये लग गया, उसी तरीके से, ये होता है दोस्तो जिदर ओयल फिल्टर होता है, अभी इस इंजिन में यहां पे ओयल कूलर है, तो यहां पे, केम वाले यहां पे लगेगा, जा उसो ख़जो लग, उस सईशो, उसी यो खबर पाता है, चेकी काओ, जाम जोगा, जाम जोका ना, आम लोका ठाउम होना, पाता है फिल्टर प्रभाश पाता है, कि ये टाइमिंग दूल हमारे पास नहीं था ये हमने खुद बनवाए खेरादिया से ये क्रिंग शाप पे जो लगता है टूल्स तो इसकी टोटल लंबाई एक 122 सेंटिमीटर है दोस्तों और ये लंबाई इसकी जरूरी है क्रिंग में आगे कोई कट नहीं है जिसमें ये बैठेगा इसकी लंबाई होती है यहां पर टाच हो जाता है क्रिंग इसके साथ ये 51.7 इसका पिक्चर हमें मिला है नेट से वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ और ये वाला इसका पिक्चर भी नहीं मिला हमें तो ये हमने खुद से बनवाया है तो ये 57.7 यहां से लेकर यहां तक लंबाई जिए और ये टोटल लंबाई इसकी भी 122 सेंटिमीटर क्रिंग शापट बे तो अगर आपके पास टूल ना हो तो आप खुद भी टूल बनवा स लगते हैं दोस्तों कोई मुश्किल नहीं है ये ये जरूरी है क्रिंक वाला और ये इसका काम जो है ना एलकी के साथ या स्कूरूडर के साथ भी चल सकता है जो केमशाफट वाला है अचाल में इसमें यह जो चूड़ी हैना यह चूड़ी का साथ दोस्तों जितर यह लगता है ना उदर जो जो प्लंग लगा हुआ है पोल्ट उसको आप खोलेंगे तो उस चूड़ी के साबसे यहां पे नव-दसे में उनकी चूड़ी आ जाएगी ऊस ते साबसे यहां झाल झाल